करने कि तो आज भारत्वर्ष में बुल्डोजर की खुब सारी चक्छा चल गई है कभी दिल्ली के इस छेत्र में बुल्डोजर चला कभी दिल्ली के उस छेत्र में चला कभी लखरों में चला तो कभी कानपूर में चला तो कभी मद्यप्रदेश के किसी शहर में चला तो कभी गुजरात के राष्टर के अलग-अलग राज्यों में बुल्डोजर को ले करके बहुत सारे समाचार आते रहते हैं लेकिन आज लाखो विद्यारतियों की करिया कांस्मिंग करने के प्रश्याथ मेरे सामने प्रस्टन खड़ा होता है कि क्या सरकारों के इन कदमों से विद्यारतियों और युवाओं के जीवन पे कोई सीधा प्रभाव पड़ता है क्या मैं इसको काफी स्टेडि करने का प्रयातिन किया और इसे स्टेडि के पूरी प्रक्रिया के बीच में मैंने पाया कि बुल्डोजर गाउं गाउं घर घर उजाला ला सकता है और प्रतियक राज्य में लाखों लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे सकता है ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण रिसर्च मैंने करने का प्रयत्र किया मैं चाहता हूँ कि वीडियो देखने के बाद यदि आपको लगता है कि कुछ और भी चीजें इसमें उत्पन हो रही है और बुल्डोजर के माध्यान से बहुत सारे कंस्ट्रक्टि और भी कारे किये जा सकते हैं तो आप कमेंट में अवश से लिखें ताकि सुरताओं को और बाकी लोगों को इसका हम बेनेफिट लोगों तक पहुंचा सके सो मैटर बहुत सिंपल है और मैटर ये है कि बुल्डोजर कौप योग कहां और कैसे किया जा सकते हैं सबसे पहले हर गाओं हर एक कस्पे हर एक टाउन हर एक शेहर के पास सरकारी जमीनों का एक भरमार है खुप सारी सरकारी जमीने हैं दुर्भाके से पिछले कई सारे डेकेट्स में भू माफियाओं ने और कुछ आप्रामारिक लोगों ने उन जमीनों पर कबजा कर लिया है इसके नाते सरकार बहुत सारी जो चीज़ें गाओं के लिए शेहरों के लिए करना चाहती है उसके पास भूखंड का अभावसा प्रतीत होता है यदि बुल्डोजर की मदद से उन जमीनों को हम खाली करवा ले हैं तो सरकारों के पास उन जमीनों पर बहुत सारे कंस्ट्रक्टिव काम करने का एक दिशान लेगी जैसे आज हम देखते हैं कि कोईले की कमी के नाते और कहीं न कहीं हमारे हाँ पानी के उत्पन पानी से उत्पन करने वाले एलेक्ट्रिसिटी और भी ऐसे जो चाहे वो थर्मल पावर हो चाहे वो दूसरे पावर के जो माध्या में चाहे विंड पावर है हम लोगों के आवश्रक्ताओं तक नहीं पहुँच पार हैं सरकारों ने गाउं गाउं तक बिजली पहुँचा दी है अब 24 गंटे बिजली रहे इसके लिए बिजली उत्पन करने के आल्टरनेटिवस पे हमको काम करना होगा इसी नाते यदि इन सरकारी जमीनों को जिश्ट को भू माफियाओं ने कबजा कर लिया है बुल्डोजर की मदद से खाली करवा लिया जाए और वहाँ पर सरकार सोलार पार्क बना दे और उससे उत्पन होने वाले बिजली उस गाउं के लोगों को फ्री मिले और यदि उत्पन जादे हो रही है तो उसको सेल किया जाए आज आपएंगे के इलेक्टिसिटी के अभाव के नाते, इंडस्ट्रियल डवलोप्मेंट और बहुत सारे जो हमारे infrastructure में development की आवशक्ता हैं, वो नहीं हो पा रही हैं वो सारे होने लगेंगे और यदि हम इन आवशक्ताओं को पूरा कर पाएंगे तो शहरों पे जो population और जनसंख्या का बहुत बढ़ा एक बहार है वो भी कम होगा क्योंकि गाओं में घर घर पे बिजली होगी तो शहर में जो बिजली के अभाव के नाते opportunities के भाव के नाते जो population आकर के बस गई है उसमें से एक बड़ा population गाउं में जाकर के बसना पसंद करेगा इसके नाते health पर भी एक positive impact पड़ेगा चुकि हम गाउं गाउं में solar park बनाएंगे तो उसके नाते employment generate होगा अभी सरकार जो है चाहती है कि internet का पुरा fiber का जो जाल है गाउं गाउं तक पहुँचाया जाए देश के प्रतिय गाउं तक जाए तो जब electricity होगी internet की सुविधा उसके नाते effective हो जाएगी internet और electricity दोनों रहेगी तो बहुत सारी service industry work from home जो चलती है वो लोग गाउं से भी करना पसंद करेंगे इसके नाते मकानों के real estate के जो एक जो domain है जैसा कि हम जानते हैं कि RERA Real Estate Regulatory Act गाउं पे इतना जादे applicable नहीं है जितना शहरों पे applicable है तो बड़े-बड़े builder गाउं में भी invest करना पसंद करेंगे और गाउं का infrastructure एक अलग domain में पहुँचेगा मेरा ऐसा मानना है कि बुल्डोजर सिर्फ बुल्डोजर नहीं है बलकि भारत वर्ष में रोजगार, उजाला और जीवन में खुसहाली लाने की एक guarantee काड़ हो सकता है आवश्यक्ता है बुल्डोजर को सही दिशा में चलाने की और उस बुल्डोजर के माध्यम से जो जमीने खाली कराई जा रही है उनका सही दिशा में उपयोग किया जाए ताकि भारत एक नए राष्ट निर्मान के तरफ आगे जाए और उसमें बुल्डोजर की एक बड़ी भूमिका कंसिडर किया जाए मैं बुल्डोजर को भारत वर्ष के development की एक guarantee काड़ के तोर पर देख रहा हूँ मैं चाहूँगा कि आप comment करके अपना opinion दे और अगले कौन से विशे पर मैं वीडियो बनाऊँ मुझे idea दे, मुझे suggestion दे ताकि उस पर मैं वीडियो बनाऊँ अगला जो आपके सामने में वीडियो ले करके आने वाला हूँ वो है एक और राजनेतिक मुद्दे को मैं आपके सामने रखूँगा कि उस राजनेतिक मुद्दे के मध्यम से हम किस तरह से career opportunity create कर सकते हैं धन्यवाद